ओम श्यांती, 13 सितंबर 2024 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, जैसे उस मिलेटरी में कहते हैं अटेंशन, उन लोगों का अटेंशन मना साइलेंस, ये तुम्हारी है रुहानी मिलेटरी, तो तुमको भी बाप कहते हैं ब उख से बोलना पड़ता है, नहीं तो वासों में तुम्हे तो बोलने से भी दूर होना चाहिए, तुम्हारा अटेंशन सिर्फ एक बाप की याद पर हो, और ये अटेंशन फोरेवर रखना है, जैसे वह मिलेटरी वाले अंडरग्राउंड हो जाते हैं, ऐसे तुम भी गु बाप ने कहा, तुम हो लाइट हाउस, तुम्हारी एक आख में शांती धाम और दूसरी आख में सुख धाम रहना चाहिए, उठते बैठते चलते लाइट होकर रहो, सबको सुख धाम शांती धाम का रास्ता बताते रहो, सैलवेशन आर्मी बन, सबको पांच विकारों की ज रचता और रचना की आदी मध्यांत का स्वदर्शन चक्र फिराना चाहिए, तुम लाइट हाउस होना, तो तुम्हें अपनी भी संभाल करनी है, और दूसरों का भी कल्यान करना है, बुद्धी में रहे, मनुश्यों की सर्विश कैसे करें, और अब सुनते हैं, महवाक्यो को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुम सर्व आत्माओं को कर्म बंधन से सल्वेज करने वाले सल्वेशन आर्मी हो, तुम्हें कर्म बंधन में नहीं फसना है, प्रश्न, कौन सी प्रैक्टिस करते रहो, तो आत्मा बहुत बहुत शक्तिशाली बन जाएगी, उत्तर, जब भी समय मिले, तु शरीर से डिटेच होने की प्रैक्टिस करो, डिटेच होने से आत्मा में शक्ति वापिस आएगी, उसमें बल भरेगा, तुम अंडरग्राउंड मिलेटरी हो, तुम्हें डारेक्शन मिलता है, अटेंशन प्लीज, अर्थात, एक बाप की या याद में रहो, अशरीरी हो जाओ, ओम शान्ति, ओम शान्ति का अर्थ तो बाप ने अच्छी रिती समझाया है, जहां मिलेटरी खड़ी होती है, वे फिर कहते हैं अटेंशन, उन लोगों का अटेंशन माना साइलेंस, यहां भी तुमको बाप कहते हैं अटेंशन, अर्था प्रदान पवित्र नहीं बन सकते। मूल बात ही यह हैं। बाप कहते हैं मीठे मीठे लाडले बच्चों अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। यह हैं सब इस समय की बातें जो फिर वह उस तरफ ले गए हैं। वह भी मिलेटरी हैं तुम भी मिलेटरी हो। अंडरग्राउंड मिलेटरी भी होती है न गुम हो जाते हैं। तुम भी अंडरग्राउंड हो। तुम भी गुम हो जाते हो। अर्थात बाप की याद में लीन हो जाते हो। इसको कहा जाता है underground, कोई पहचान न सके, क्योंकि तुम गुप्त हो ना, तुम्हारी याद की यत्रा गुप्त है, सिर्फ बाप कहते हैं मुझे याद करो, क्योंकि बाप जानते हैं, याद से इन विचारों का कल्यान होगा, अब तुमको विचारा कहेंगे ना, स्वर्ग में बिचारे होते नहीं, बिचारे उनको कहा जाता है, जो कहां बंधन में फसे रहते हैं, यह भी तुम समझते हो, बाप ने समझाया है, तुमको लाइट हाउस भी कहा जाता है, बाप को भी लाइट हाउस कहा जाता है, बाप घड़ी घड़ी समझाते हैं, एक आख में शानती दूसरी आँख में सुख धाम रखो। तुम जैसे लाइट हाउस हो। उटते बैठते चलते तुम लाइट होकर रहो। सबको सुख धाम शांती धाम का रास्ता बताते रहो। इस दुख धाम में सबकी नईया अटकी पड़ी है। तब तो कहते हैं नईया मेरी पार सी पड़ी है। उनको सल्वेज कौन करे। वे कोई सल्वेशन आर्मी तो है नहीं। ऐसे ही नाम रख दिया है। वासो में सल्वेशन आर्मी तो तुम हो जो हर एक को सल्वेज करते हो। सब पांच विकारों की जंजीरों में अटक पड़े हैं। इसलिए कहते हैं हमको जाद की यात्रा से तुम पार हो जाएंगे। अभी तो सब फसे हुए हैं। बाप को बागवान भी कहते हैं। इस समय की ही सभी बाते हैं। तुमको फूल बनना है। अभी तो सब कांटे हैं क्योंकि हिंसक है। अभी अहिंसक बनना है। पावन बनना है। जो धर्म सापन करने आते हैं वे तो पवित्र आत्माई ही आती हैं वे तो अपवित्र हो न सके पहले पहले जब आते हैं तो पवित्र होने के कारण उनकी आत्मा वो शरीर को दुख मिल न सके क्योंकि उन पर कोई पाप है नहीं हम जब पवित्र हैं तो कोई पाप नहीं होता तो दूसरों का भी नहीं होता है, हर एक बात पर विचार करना होता है, वहां से आत्माई आती हैं धर्म सापन करने, जिनकी फिर डाइनेस्टी भी चलती है, सिख धर्म की भी डाइनेस्टी है, सन्यासियों की डाइनेस्टी थोड़े ही चलती है, राजाएं थोड़े ही बने हैं, सिख धर्म म महराजा आदी हैं तो वे जब आते हैं सापना करने तो वे नई आत्मा आती हैं क्राइस्ट ने आकर क्रिश्चन धर्म सापन किया बुद्ध ने बौधी इबराहिम ने इसलाम सबके नाम से राशी मिलती है देवी देवता धर्म का नाम नहीं मिलता है निराकार बाप ही आकर देवी देवता धर्म की सापना करते हैं। वह देहधारी नहीं हैं। और जो धर्म सापक हैं उनकी देह के नाम हैं। यह तो देहधारी नहीं डाइनेस्टी नई दुनिया में चलती हैं। तो बाप कहते हैं बच्चे अपने को रुहानी मिलेटरी जरूर समझो। उन मिलेटर पुरियादी के कमांडर आदी होते हैं, कहते हैं अटेंशन, तो जट खड़े हो जाते हैं, अब वह तो हरेक अपने अपने गुरु को याद करेंगे या शान्त में रहेंगे, परन्तु वह जूठी शान्ती हो जाती हैं, तुम जानते हो हमात्मा हैं, हमारा धर्म ही शान्त है फिर याद किसको करना है? अभी तुमको ज्यान मिलता है, ज्यान सहित याद में रहने से पाप कटते हैं, यह ज्यान और कोई को नहीं है, मनुष्य यह थोड़े ही समझ से हैं, हम आत्म शांत स्वरूप हैं, हमको शरीर से डिटैच हो बैठना है, यहां तुमको वह बल मिलता ह जिससे तुम अपने को आत्मा समझ बाप की याद में बैठ सकते हो। बाप समझाते हैं कैसे अपने को आत्मा समझ डिटैच होकर बैठो। कि किसको याद करो। बाप समझाते हैं याद एक को ही करना है और कोई को याद करने से क्या फाइदा। बाप तो इन सब गुरुओं से अनुभवी है ना। बाप ने कहा है ना हे अरजुन इन सब को छोड़ो। सत्गुरु मिला तो इन सब की दरकार नहीं। बाप कहते हैं मैं तुम्हें आसुरी संसार से पार ले जाता हूँ। विशे सागर से पार जाना है। यह सब बातें समझाने की हैं। मांजी तो वैसे नाव चलाने वला होता है। प्रंतु समझाने के लिए यह नाम पड़ गए हैं। उनको कहा जाता है प्राण इश्वर बाबा। अर्थात प्राणों का दान देने वले बाबा। वह अमर बना देते हैं। प्राण आत्मा को कहा जाता है। आत्मा निकल जाती है तो कहते हैं प्राण निकल गए। फिर शरीर को रखने भी नहीं देते हैं। आत्मा है तो शरीर भी तंद्रूस हैं, आत्मा विगर तो शरीर में ही बांस हो जाती हैं, फिर उनको रख करके क्या करेंगे, जानवर भी ऐसा नहीं करेंगे, शर्फ एक बंदर है, उनका बच्चा मर जाता है, बांस होती है, तो भी उस मुर्दे को छोड़ेंगे नहीं, प्रवाद स्वर्ग पधारा जब मुर्दे को उठाते हैं तो पहले पैर शम्शान तरफ करते हैं फिर जब वहाँ अंदर घुष से हैं पूजा अधिकर समझ से हैं अभी यह स्वर्ग जा रहा है तो उसे फिरा कर मुह शम्शान तरफ कर देते हैं तुमने श्रीकृष्ण को भी एक्यूरेट दिखाया है नर्क को लात मार रहा है श्रीकृष्ण का यह शरीर तो नहीं है उनका नाम रूप तो बदलता है कितनी बातें बाप समझा कर फिर कहते हैं मन मनाभव यहां आकर जब बैठते हो तो अटेंशन बुद्धी बाप में लगी रहे तुम्हारा यह है अटेंशन फोरेवर सदा के लिए हैं जब तक जीना है बाप को याद करना है याद सही जनम जनमांतर के पाप कटते हैं याद ही नहीं करेंगे तो पाप भी नहीं कटेंगे बाप को याद करना है याद में आखें कभी बंद नहीं करनी हैं सन्यासी लोग आखें बंद कर बैठते हैं कोई कोई तो इस्त्री का मो नहीं देखते हैं पट्टी बांध कर बैठते हैं तुम जब यहां बैठते हो तो रचता और रचना के आदी मध्यांत का स्वदर्शन चक्र फिराना चाहिए तुम लाइट हाउस होना यह है दुख धाम एक आख में दुख धाम दूस ते बैठते अपने को लाइट हाउस समझो बाबा भिन भिन नमोने से बताते हैं तुम अपने भी संभाल करते हो लाइट हाउस बनने से अपना कल्यान करते हो बाप को याद जरूर करना है जब कोई रास्ते में मिले तो उनको बताना है पहचान वाले भी बहुत मिलते हैं वेह तो एक दो को राम राम करते हैं, उनको बोलो आपको पता है, यह दुख धाम है, वेह शांती धाम और सुख धाम, आप शांती धाम सुख धाम में चलना चाहते हो, यह तीन चित्र किसको समझाना तो बहुत सहज है, आपको इशारा देते हैं, लाइट हाउस भी इशारा यह नईया है जो रावन की जेल में लटक पड़ी हैं। गुरु करते हो मुक्तिधाम में जाने लिए, बाप से मिलने लिए, परंतु कोई मिलता नहीं। मिलने का रास्ता बाप ही बतलाते हैं। वे समझ से हैं यह शास्त्र आदी पढ़ने से भगवान मिलता है। दिलासे पर रहने से फिर आकरीन कोई न कोई रूप में मिलेगा। यह बाप ने तुमको सब कुछ समझाया है। तुमने चित्र में दिखाया हैं एक को याद करना है। जो भी धर्म सापक हैं वे भी ऐसे इशारा देते हैं। क्योंकि तुमने शिक्षा दी हैं तो वे भी ऐसे इशारे देते हैं साहिब को जपू। वे बाप है सत्गुरु। बाकी तो अनेक प्रकार की शिक्षाएं देने वाले हैं। उनको कहा जाता है गुरु। अशरीरी बनने की शिक्षा कोई जानते नहीं। तुम कहेंगे शिव बाबा को याद करो। वो लोग शिव के मंदिर में जाते हैं तो हमेशा शिव को बाबा कहने की आदत पड़ी हुई है। और किसको बाबा नहीं कहते हैं। तुम बच्चे यहाँ जब बैठते हो तो इस धुन में बैठो। तुम जानते हो कि हम कैसे फसे हुए थे। अब बाबा ने आकर रास्ता बताया है, बाकी सब फसे हुए हैं, छूटते नहीं, सजाएं खाकर फिर सब छूट जाएंगे, तुम बच्चों को समझाते रहते हैं, मोचरा खाकर थोड़ी मानी, रोटी लेनी हैं, मोचरा बहुत खाते हैं, तो पदब्रष्ट हो जाता है, मा मोचरा अर्थात सजा, तो मानी अच्छी मिलेगी, यह है कांटूं का जंगल, सब एक दो को कांटा लगाते रहते हैं, स्वर्ग को कहा जाता है, गार्डन ओफ अल्लह, क्रिश्चन लोग भी कहते हैं, पेराडाइज था, कोई समय साक्षतकार भी कर सकते हैं, हो सकता है यहा कोई जा नहीं सकते, जबकि बाप को पहचाने और नौलेज ले, सब तो आ न सके, देवताएं तो वहां बहुत थोड़े होते हैं, अभी इतने हिंदू हैं, असल में देवताएं थे ना, प्रन्तु वहे थे पावन, यह हैं पतित, पतित को देवता कहना शोभेगा नहीं, यह एक ही धर्म है, जिसे धर्म भ्रष्ट करम भ्रष्ट कहा जाता है, आदी सनातन हिंदू धर्म कह देते हैं, देवता धर्म का कॉलम ही नहीं रखते, हम बच्चों का most beloved बाप है, जो तुम को क्या से क्या बना देते हैं, तुम समझा सकते हो कि बाप कैसे आते हैं, जबकि देवताओं के पैर भी पुरानी तमो प्रधान स्रिष्टी पर नहीं आते, तो फिर बाप कैसे आएंगे, बाप तो है निराकार, उनको तो अपना पाओं है नहीं, इसलिए इन में प्रवेश करते हैं, अब तुम बच्चे इश्वरिये दुनिया में बैठे हो, वह सब हैं आसुरी दुनिया में, यह बहुत छोटा संगम युग हैं, तुम समझ से हो, हम न दैवी संसार में हैं, न आसुरी संसार में हैं, हम इश्वरिये संसार में हैं, बाप आए हैं हमको घर ले जाने के लिए, बाप कहते हैं वह मेरा घर है, तुम्हारे खातिर मैं अपना घर छ हम ब्रहमांड के मालिक हैं, ब्रहमांड में सब आते हैं, अभी भी वहां मालिक बन बैठे हैं, जिनको बाकी आना हैं, प्रंतु वह आकर विश्व का मालिक नहीं बनते, समझाते तो बहुत हैं, कोई स्टूडेंट बहुत अच्छे होते हैं तो स्कॉलर्शिप ले लेते हैं, वंडर है यहां कहते भी हैं हम पवित्र बनेंगे फिर जाकर पतित बन जाते हैं ऐसे ऐसे कच्चों को नहीं ले आओ ब्राह्मनी का काम है जांच कर लाना तुम जानते हो कि आत्मा ही शरीर धारन कर पार्ट बजाती है उनको अविनाशी पार्ट मिला हुआ है अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्णिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्से नमस्से गुड मॉर्णिंग धारना के लिए मुख्ये सार, लाइट हाउस बन, सबको शांती धाम, सुख धाम का रास्सा बताना है, सबकी नईया को दुख धाम से निकालने की सेवा करनी है, अपना भी कल्यान करना है दूसरी पोइंट, अपने शांत स्वरूप सिती में सित्त हो, शरीर से डिटैच होने का अभ्यास करना है, याद में आखे खोल कर बैठना है, गुद्धी से रचता और रचना का सिम्रन करना है वर्दान, अपने संकल्पों को शुद्ध, ज्यान स्वरूप और शक्ती स्वरूप बनाने वले संपूर्ण पवित्रभों बापसमान बनने के लिए पवित्रता का फाउंडेशन पक्का करो, फाउंडेशन में ब्रह्मचरिय वरत धारन करना ये तो कॉमन बात है सिर्फ इसमें खुश नहीं हो जाओ, द्रिश्टी वृती की पवित्रता को और भी अंडरलाइन करो साथ साथ अपने संकल्पों को शुद्ध, ज्यान स्वरूप और शक्ती स्वरूप बनाओ संकल्प में अभी बहुत कमजोरी है, इस कमजोरी को भी स्माप्त करो, तब कहेंगे संपूर्ण पवित्र आत्मा स्लोगन, द्रिश्टी में सबके प्रती रहम और शुब भावना हो, तो अभीमान वा अपमान का अंश भी नहीं आ सकता ओम शान्ती, ब्राह्मन परिवार में कुछ बहुत कमजोर आत्माई है, उनकी पहचान के लिए बाबा ने कुछ लक्षन सुनाए है, वो जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यान होती